Hello friends, SSC GD 2021 examination का PET PST admit card release हो चुका है और उसका जो है एडमिट कार्ड वो डाउनलोड भी होना चालू हो गया है। तो उसके लिए शेड्यूल भी जारी हो चुका है एसएससी की ओर से। ये बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। जीडी दो हज़ार इक्कीस एग्जामिनेशन में जितने भी कैंडिडेट्स पास किए हैं और उसको जो फिजिकल देना है उसके लिए एडमिट कार्ड को रिलीज कर दिया गया है और डाउनलोड ई एडमिट कार्ड भी आप लोगों को कर लेना है। तो देखिए उसके लिए जो लिंक है वो किस प्रकार से है और कहाँ से डाउनलोड करना है वो मैं आप लोगों को एक एक करके बताता हूँ। तो किस प्रकार से आप ई एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं तो वो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो S S C G D दो हज़ार इक्कीस एग्जामिनेशन में जितने भी कैंडिडेट्स पास किए हैं वो अब अपना फिजिकल और जितने भी चीज़ें हैं उसके लिए अब प्रिपरेशन करना शुरू कर दें। तो देखते हैं सबसे पहले कैसे क्या करना है, आप लोग एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के सर्च बॉक्स में जाना है, गूगल सर्च बॉक्स में, और यहाँ पे आप लोगों को टाइप करना है। तो देखिए टाइप क्या करना है वो दिखाता हूँ। तो आपको टाइप करना है C R P F dot government dot in, जैसे ही टाइप करेंगे और इसके बाद इसको सर्च में डाल देना है। जैसे आप लोग सर्च करते हैं तो आप लोगों के पास कुछ इस प्रकार का एक नया पेज खुल जाएगा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं C R P F government dot in है और यहाँ पे है download e admit card for P S T P E T G D दो हज़ार इक्कीस एग्जामिनेशन जो शेड्यूल भी दिया गया है और visit C R P F website भी दिया गया है। तो आप लोगों को यहाँ सिंपली कुछ नहीं करना है, आप लोगों को जो है ये जो पहला वाला ऑप्शन है वहाँ पर क्लिक करना है। देखिए मैं आप लोगों को क्लिक करता हूँ यहाँ पे, इस प्रकार से मैंने क्लिक कर दिया। तो देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं जो भी चीज़ें दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे क्या कर, हालिया तस्वीरें कम से कम एक फोटो युक्त पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, ये सब सब सारी चीज़ें ले जाना है। ऐसा नहीं करने से उसको परीक्षा में अनुमति नहीं दिया जाएगा शामिल होने के लिए, ये भी कहा गया। तो आप लोगों को कम से कम चार फोटो आप लोगों को चाहिए और एक आपका जो है पहचान पत्र भी होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना। तो देखिए इसको काट देने के बाद में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सारे मापदंड दक्षता P T P S T के लिए दिया गया है और यहाँ पे केंद्रीय पुलिस बल इस प्रकार से सारी चीज़ें यहाँ लिखा हुआ है। एग्जामिनेशन दो हज़ार इक्कीस का है और साथ ही साथ यहाँ पे स्टेटस भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं किस प्रकार से है। और यहाँ पे है कि आप लोग फॉर ऑनलाइन एप्लीकेशन ओनली, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन किए थे वो registration I date of birth और वेरीफाई करवा के भी यहाँ पे अपना एडमिट कार्ड को देख सकते हैं। और उसके अलावा में अगर आपको रोल नंबर मालूम है तो आप रोल नंबर के हिसाब से भी अपना एडमिट कार्ड को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा में अगर आप लोगों को रोल नंबर नहीं मालूम है तो आप लोग नेम, फादर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से भी आप लोग अपना जो है ई एडमिट कार्ड को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी सुविधा दी गई है। तो आप लोग अपना जो है ई एडमिट कार्ड जो है वो अब डाउनलोड कर लें, क्योंकि यही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी कैंडिडेट जो है वो P E T P S T के लिए अब तैयार हो जाएँ। तो ये देखिए आप लोगों को तीन ऑप्शन दिया गया। आपको रोल नंबर अगर मालूम नहीं है तो पर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, अगर आपको रोल नंबर मालूम है तो भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर याद है तो आप उससे भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप लोग साफ-साफ इस चीज़ को कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप लोग इस प्रकार से करके सारी चीज़ों को भर सकते हैं। तो यही एक नया और इम्पोर्टेंट नोटिस है सीआरपीएफ की ओर से आ चुका है। एसएससी जीडी जो है एग्जाम 2021 का पीईटी पीएसटी ले लेगा। अब आप लोगों का जो है वो शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। तो आप लोगों को ये चीज़ सारी चीज़ों को ध्यान में रखना है।